कार्य नहीं हुआ बस्ती जनपद में, केवल झुनझुना के कार्य हुआ है यहाँ पे।
निजाम बदले लेकिन स्थितियां वही हैं। साइकिल पंजा हाथी छोड़ें, अब निर्दल से नाता जोड़ें।
किसान आपके सामने बैठे हैं, आखिर किसानों का गन्ने का पेमेंट भारतीय जनता पार्टी की सरकार में क्यों नहीं हुआ?
नगर में अभी बयालीस साल का एक नौजवान साथी हमारा सुसाइड किया है, केवल आर्थिक तंगी की वजह से और बे, बेरोजगारी के मार की वजह से।
भगवान राम का मंदिर का श्रेय लेते हैं ये, तो हनुमान गढ़ी का निर्माण कौन कराया?
विधायक और सांसद दोनों लोग केवल मिल बांट के खाना चाहते हैं।
सरकार का ये हाल है भैया कि अगर आप रोजगार की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन, अगर आप महंगाई की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन, आप महिलाओं की इज्जत सम्मान की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन के पास कोई दूसरा जवाब है ही नहीं।
आने वाले चुनाव में मैं चूंकि ब्राह्मण परिवार से आता हूं, ब्राह्मणों का उत्पीड़न हुआ है, इस सरकार को ब्राह्मण उखाड़ फेंकने का काम करेगा।
नमस्कार, मैं हूं हेमंत सिंह और आज हम खड़े हैं बस्ती में और बस्ती की जनता की हाल जानेंगे कि क्या बस्ती का माहौल क्या है और बस्ती की आने वाली विधानसभा चुनाव में बस्ती का माहौल कितना गर्म है। हमारे साथ हम सीधा पहले रुख करेंगे, यहाँ के सीनियर पत्रकार हैं बस्ती के पुनीत ओझा जी, इनसे हम पहले जानने की कोशिश करेंगे कि बस्ती की मूलभूत सुविधाएं क्या हैं जो विधानसभा में जिनका रंग देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपको पहले बता दें कि पांच विधानसभा सीट है बस्ती में और पांचों बीजेपी के कब्जे में है और यहाँ का जो लोकसभा सीट है वो भी बीजेपी के कब्जे में है। और बीजेपी ने बस्ती में जो है पाँच सालों में कितना विकास किया है, इस पर हम चर्चा करेंगे और देखेंगे कि बस्ती में विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल कितना गर्म है। पुनीत जी, बहुत बहुत स्वागत है News World India में आपका। आपसे जानना चाहेंगे कि बस्ती की मूलभूत सुविधाएं जो है, मूलभूत समस्याएं क्या हैं?
देखिए, बस्ती या किसी भी शहर की जब आप समस्याओं की बात करते हैं तो समस्याओं का कोई अंत नहीं होता है, लेकिन कुछ ऐसी बुनियादी सुविधाएं होती हैं जिनका समाधान कराना बहुत ज़रूरी होता है और इसमें राजनीतिक दल के लोग भी अपने अपने वादे करते हैं कि इन समस्याओं का हम समाधान करेंगे। लेकिन जहां तक समस्याओं का समाधान है, जॉब अलर्ट की बात करें तो लगता है कि उन नौजवान रोजगार जो जिन्हें रोजगार की आवश्यकता थी उसमें कहीं ना कहीं कमी आई है, क्योंकि जिन नौजवानों को ये कहा गया था कि हमें हमारी सरकार आएगी हम रोजगार देंगे, वो एक बीजेपी की बात नहीं है, कोई भी सरकार आती है वो नौजवानों के रोजगार पर ध्यान नहीं देती है। तो पहली समस्या है कि रोजगार पर ध्यान देने की एक प्रॉपर व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। जहाँ तक यहाँ के सुविधाओं की बात है तो बस्ती ज़िले में चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी ने ये वायदा किया था कि मुंडेरवा चीनी मिल चलाई जाएगी और उसके लिए उन्होंने पहली कैबिनेट में अपने पहले प्रस्ताव को रखा और मुंडेरवा चीनी मिल को चलाया। लेकिन जो उसके साथ तमाम और सुविधाएं थी, जैसे बस्ती के प्लास्टिक कॉम्प्लेक्स, जो औद्योगिक एरिया है, उस औद्योगिक एरिया पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। जो बड़ी-बड़ी कंपनियां यहाँ चल रही थी वो कंपनियां भी धीरे-धीरे जा कर के पिछले पाँच सालों में देखें तो कम से कम नब्बे फीसदी कंपनियां बंद हो चुकी हैं।
और जहाँ तक विवाद की बात है कि यहाँ के जिला प्रशासन की बात है, विवाद को लेकर के जब हम बात करते हैं तो फिर ज़मीनी विवाद यहाँ सामने आते हैं, जिसको लेकर लोग आए दिन परेशान रहते हैं। तहसील दिवस, समाधान दिवस, थाना दिवस, वादी संवाद दिवस, इन सब का आयोजन जरूर किया जाता है, लेकिन जो उसका आउटपुट होना चाहिए वो आउटपुट लगभग जीरो के बराबर आता है। तो ज- अगर पूरे सम्यक इससे देखा जाए तो यह पार्टी भी, जो पार्टी यहाँ पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि बीजेपी को पाँच सीटें मिली हैं, यहाँ बहुजन समाज पार्टी को भी पाँच सीटें मिली थी। पूरे मंडल की बात करें तो चौदह सीटें मंडल में आई थी बहुजन समाज पार्टी की, बावजूद इसके कोई तरक्की, कोई विकास का कार्य नहीं हुआ। ठीक यही हाल भारतीय जनता पार्टी का है कि बस्ती जिले में उसे पाँच सीटें मिली हैं और मंडल में भी उसे पूरी सीटें मिली हैं, लेकिन उसके बाद भी आप उंगली गिना करके इस- सरकार दावा करती है, सरकार बिल्कुल लखनऊ से जब बैठ के दावा करती है तो एक बराबर विकास का खा, खाका खींचती है, लेकिन जब हम ज़मीन पर आते हैं तो कहीं ना कहीं विकास के पीछे हम अपने आप को कम आंक पाते हैं।
तो कुल मिला जुला के आपने देखा कि निज़ाम भले ही बदलते रहे हों बीते सालों में, लेकिन बस्ती की जो हालात है वो वहीं के वहीं है और समस्याएं अभी भी बस्ती में बरकरार हैं। अब हम बात करेंगे पैनल की। हमारे पैनल में इस जो किस्सा कुर्सी का है उसमें हमारे साथ है समाजवादी पार्टी के जो है जावेद जी बैठे हुए हैं और कांग्रेस के ही जो है अंकुर वर्मा जी हैं और समाज सेवी के रूप में जो बस्ती में एक बहुत बड़ा नाम है चंद्रमणि पांडे जी का, वो हमारे साथ मौजूद है। और इधर हम बात करें तो राज बहादुर जी कांग्रेस से हैं और समीर चौधरी जी समाजवादी पार्टी यानी कि लाल टोपी लगाकर यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो उसके बाद अगर बात करें समाजवादी पार्टी के बाद तो मनमोहन श्रीवास्तव जी बीजेपी से हमारे साथ मौजूद हैं और दुष्यंत विक्रम सिंह जी बीजेपी से मौजूद हैं। और हमारे साथ जो इन पार्टियों का जो मुस्तकबिल लिखती है वो आम जनता भी हमारे साथ है, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि बस्ती में माहौल गर्म है। पहले सबसे पहले हम रुख करते हैं भारतीय जनता पार्टी के पास चलते हैं, क्योंकि सरकार उनकी है, निज़ाम उनका है, तो बस्ती का कितना विकास भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हुआ है उन्हीं से जानने की कोशिश करते हैं। आप बताइए, आप सर आपसे जानना चाहते हैं कि आपकी सरकार है, आपका निज़ाम है, बस्ती में समस्याएं बहुत हैं, लेकिन कितना विकास आपने पाँच साल में बस्ती का किया?
बस्ती की बात करते हैं तो बस्ती में धार्मिक राष्ट्रवाद से लेके जॉब क्रिएशन से लेके सारी चीज़ों पे हमारी सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी के सांसद और विधायक ने ध्यान दिया है। आप देखिए, मखौड़ा से शुरू करिए, महादेवा आइए और जितने धार्मिक ऐसे स्थल हैं उन सब स्थलों को विकसित किया गया है। जॉब क्रिएशन की बात होती है तो पूरे प्रदेश में साढ़े चार लाख जॉब इस सरकार ने दिया है और कोई भी जॉब आज के टाइम में, आप इकोनॉमिक्स टाइम की अभी कल की रिपोर्ट यही कहती है कि आज के टाइम में, आज के दिन में टिल डेट कोई भी जॉब कोर्ट में पेंडिंग नहीं है। ये इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट है।
आप मुंडेरवा मिल की बात ले लेते हैं, आप इंजीनियरिंग कॉलेज की बात ले लेते हैं, राम जानकी मार्ग की बात लेते हैं, इतना विकास हुआ है इस बस्ती में पूर्व पिछले सत्तर सालों में। कभी भी जिस जिस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम किया हुआ है, किया गया है, जिस तरीके से जॉब क्रिएशन का काम हुआ है, कितने ऐसे संस्थान खुले हुए हैं जहां लोगों की ट्रेनिंग हो रही है, उससे लोग रोजगार ट्रेनिंग लेके बाहर लोग दिल्ली, बम्बई और नोएडा के बहुत अच्छी अच्छी फैक्ट्रियों में नौकरी के लिए जा रहे हैं, आईटीआई कॉलेज संचालित हो रहे हैं। तो मैं जॉब क्रिएशन की बात ले लीजिए या धार्मिक धार्मिक स्वावलंबी इस जिले को जिस तरीके से बनाया गया है, पिछले विगत के सरकारों से आप तुलना करिए तो ये अभूतपूर्व कार्य है जो भारतीय जनता पार्टी के सांसद और भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने किया। दूसरी बात मैं अभी आपको बताना चाहता हूँ, विगत दो वर्षों से विगत दो वर्षों से जिस तरीके से पूरा देश पूरा देश नहीं पूरा विश्व जिस तरीके से कोरोना महामारी में लिप्त है, कोरोना महामारी में प्रताड़ित रहा है, से संघर्ष किया है, जिस तरीके से पार्टी के सांसद, पार्टी के कार्यकर्ता, पार्टी के विधायक जिस तरीके से जनता, आम जनमानस की सेवा किया, क्या कहीं भी आप किसी भी जगह देख लीजिए, क्या किसी भी सपा का, कांग्रेस का या किसी भी और पार्टी का कार्यकर्ता हॉस्पिटल में गया, कार्यकर्ता ने जनता की सेवा किया। ये ये पार्टी, ये भारतीय जनता पार्टी है जिसके स्वयंसेवक, जिसके कार्यकर्ता लगातार जनता के बीच में बने रहे और जनता के हर सुख दुख में, कोरोना महामारी में भी, चाहे उनके घर के कोई भी मजदूर, कोई भी आदमी भूखे नहीं मरा, सबके घर राशन पहुंचना या उनको खाद्यान्न उपलब्ध कराना, आपको पता ही है इस कोरोना महामारी में भी जिस तरीके से मोदी जी की सरकार ने 80 करोड़ जनता को मुफ्त में राशन पिछले विगत दो वर्षों से लगातार मुफ्त में राशन दिया। कभी किसी ने सोचा था कि इतनी बड़ी जनसंख्या, जिस इतनी बड़ी जनसंख्या को मुफ्त में राशन उपलब्ध कराया जा सकता? मैं विदेश रहा हूं, मैं विदेश पढ़ा हूं, मेरी बात सुनिए आप लोग, मैं विदेश
कुल मिला कुल मिला जुला के आप कहना चाहते हैं बस्ती के सारे लोग दूध भात खा रहे हैं,
दूध भात नहीं खा रहे हैं, बस्ती के सारे लोग दूध भात नहीं खा रहे हैं। मैं मैं देखिए, किसी किसी के विकास की तुलना तब किया जाता है जब लोगों से कंपैरिजन किया जाए, लोगों से कंपैरिजन किया जाए। आप कंपैरिजन कर लीजिए।
और ये
यही आप आपने बसपा का बोला कि यहाँ चौदहवें में बसपा के विधायक हुआ करते थे, बसपा के सांसद भी यहाँ हुआ करते थे। क्या कोई बसपा के सांसद को देखा था? हरीश द्विवेदी की तुलना उस सांसद से करिए, आपको स्पष्ट हो जाएगा।
कुल मिला जुला के बीजेपी का कहना है कि पूरी बस्ती की जनता अमन चैन से जी रही है और दूध भात खा रही है। अब हम सीधा चलते हैं लाल टोपी के पास। लाल टोपी पर काफी सवाल उठा है और जो है विपक्षी पार्टी के रूप में समाजवादी पार्टी उभर के आ रही है। आपसे जानना चाहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का जो दावा है कि सारे लोग दूध भात खा रहे हैं और बेरोजगारी खत्म है और कोरोना पीरियड में बिल्कुल सबको जो है राशन मिल रहा है और विकास की एक बयार जो है बही बही है बस्ती में, क्या मानती है लाल टोपी?
देखिए भाई, अगर ओलंपिक में झूठ बोलने की कोई प्रतियोगिता होती तो भारतीय जनता पार्टी के लोग निश्चित रूप से भारत को नंबर वन और गोल्ड मेडल दिलाए होते। झूठ बोलने में इनका कोई सानी नहीं है। जहाँ तक मुंडेरवा चीनी मिल की बात करते हैं, केवल इनको गिनाने के लिए पाँच साल में मुंडेरवा चीनी मिल एक है। मुंडेरवा चीनी मिल के इन्हीं के कार्यकाल में बंद हुई थी और वाल्टरगंज की चीनी मिल 2018 में बंद हुई, इन्हीं के कार्यकाल में बंद हुई। दो साल का गन्ना किसानों का पैसा नहीं मिला वाल्टरगंज चीनी मिल का, वहाँ के कर्मचारियों का पैसा नहीं मिला है। ये रुधौली चीनी मिल है, वहाँ किसानों का पैसा पिछले साल का नहीं मिला है। और ये लोग आते, जैसे ही योगी जी की सरकार बनी, उन्होंने कहा पंद्रह जून तक हम uttar pradesh को गड्ढा मुक्त कर देंगे। आप भाई पत्रकार हैं, हमारे साथी हैं, सड़क से चल के आए होंगे, हवाई जहाज से नहीं चल के आए होंगे, आप देखे होंगे बस्ती की सड़कें कितनी गड्ढा मुक्त हैं। इस यहाँ पे जो राशन की बात ये कर रहे हैं कि लोगों को राशन दिया जा रहा है, आप देख लीजिए किसी राशन की दुकान पे जाइए, नमक में मोरंग मिल रहा है, नमक में रेत मिल रहा है, सड़ा चना मिल रहा है। लोग रोजगार की मांग कर रहे हैं, लोग शिक्षा की मांग कर रहे हैं, ये लोग चना दे रहे हैं और झुंझुना दे रहे हैं। कोई विकास कार्य नहीं हुआ है बस्ती जनपद में, केवल झुंझुना के कार्य हुआ है यहाँ पे।
तो ये समाजवादी पार्टी का कहना है कि बस्ती में कोई विकास नहीं हुआ है, सिर्फ ये बीजेपी जो है छलावा दे रही है। अब हम लंबे समय से बस्ती की समस्याओं को लेकर जो है प्रदर्शन कर रहे और बस्ती की आवाज़ बनकर उभर रहे सामाजिक कार्यकर्ता जो है हमारे साथ है चंद्रमणि पांडे जी, उनसे जानते हैं कि इनकी इनके नज़र में जो भाजपा का विकास है, भारतीय जनता पार्टी ने जो बस्ती में विकास किया है, उसको किस नज़र से देखते हैं?
अभी जहाँ तक यहाँ के सीनियर पत्रकार चर्चा रख रहे थे कि निजाम बदले लेकिन स्थितियाँ वही हैं, मैं उससे पूर्णतः सहमत हूँ और इसीलिए मैं जनता के बीच में कहता भी हूँ कि भाई सपा के बाद बसपा, बसपा के बाद भाजपा, भाजपा के बाद सपा, और इन चीज़ों से आप परे उठिए। अब भाजपा के बाद आप फिर ये भी न सोचिए कि इनको ले आइए। साइकिल पंजा हाथी छोड़ें, अब निर्दल से नाता जोड़ें। कारण दो रुपया किलो गेहूं, तीन रुपया किलो चावल बहुत दिनों से कोटे में मिल रहा है और उसको अगर ये फ्री बांट रहे हैं, यानी पाँच किलो राशन दे रहे हैं तो पंद्रह रुपया दे रहे हैं, राशन नहीं दे रहे हैं, पंद्रह रुपये का छूट दे रहे हैं। और अगर एक सिम किसी के पास, जनता के पास है, यहाँ विभिन्न दलों के लोग हैं और हमारे भी लोग हैं, वो सोचें कि उसके ऊपर पौने दो सौ रुपया इनकमिंग शुल्क दे रहे हैं तो पा रहे हैं कि दे रहे हैं, ये सोचने का विषय है। अब इसलिए मैंने कहा कि अन्य लोगों के बारे में भी ना सोचिए। वो भी कहते हैं कि अगर ये मार्च तक बांटेंगे तो हम दस साल बांटेंगे, चुने जाओगे पाँच साल के लिए, दस साल कैसे बांटोगे, बेवकूफ़ बना रहे हो। और मैंने पूर्व के भी डिबेट में, इसके पूर्व चुनाव में जब डिबेट हुए थे तो सवाल उठाया था कि एक से आठ तक की छात्रवृत्ति मायावती ने रोका, किसी दल ने बोला क्या? किसी भी दल ने बोलने का काम नहीं किया। आज के दस साल पहले कोटे में मट्टी का तेल और चीनी बंद की जनता पैसा दे करके प्राप्त कर रही थी, किसी भी नेता किसी भी दल ने बोलने का काम नहीं किया। आज वही चीज जब फ्री बांटना है तो सारे लोग होड़ लगाए हैं, मैं कितना फ्री बांटूंगा। मैं कहता हूं जनता को रोटी टेकर ना बनाइए, जनता को रोटी मेकर बनाइए। जनता को देना है तो उसके जिला सहकारी और सहारा बैंक का पैसा दे दीजिए, उसके गेहूं गन्ने का दाम दे दीजिए। रही बात, भाई साहब सत्ता में बैठे हैं तो इन लोगों को कितना कहा जाए, किसी ने सीता फुलवारी का पैसा खाया तो किसी ने मनोरमा के सफाई का पैसा खाया। मनोरमा अभी साफ नहीं हुआ। धरना प्रदर्शन मैंने किया था, योगी जी आए, सौ करोड़ रुपया आवंटित करने की बात किए, पता नहीं योगी जी झूठे हैं कि झूठा वादा किए, पैसा नहीं दिए, कि पता नहीं इनके सांसद विधायक खा गए। मनोरमा साफ नहीं हुई। और मनोरमा महोत्सव में अंतिम दिन जिस तरीके से नृत्यांगनाएं उछली और नाची, वो चंगरवा और सैफई सबका जवाब दे गई। ये बोलने लायक नहीं है। कौन सा धर्म? रमना तौफीक सबसे बड़ा गौ संरक्षण केंद्र, गौ माता उधर मर रही है, वहां पर चारे भूसे की व्यवस्था नहीं और किसान अपने खेत में मर रहा है। किसान की फसल को सुरक्षित कीजिए। मैंने 2018 में विधानसभा घेरते हुए साढ़शाला की बात की थी, गौशाला की बात नहीं की थी। साढ़शाला खोले होते तो किसान की फसल सुरक्षित होती। जिस राम जानकी मार्ग की आप बात किए, कि इस राम जानकी मार्ग पर कहीं भी अगर आप 60 के स्पीड में गाड़ी चला करके दिखा दीजिए 5 किलोमीटर तो बताएं, एक नाली के तौर पे हर एक किलोमीटर पे गड्ढे बने हुए हैं। काजू भैया को मैं बताना चाहता हूं, आज ही जाकर के आप देख लीजिए। और उसी राम जानकी मार्ग पर जो विशेषरगंज बाजार है, विशेषरगंज बाजार से होते हुए इनके जिलाधिकारी महोदया को मैंने ज्ञापन दिया कि महोदया, राम जानकी मार्ग से भकरही निदूरी एक रोड साढ़े चार करोड़ की कागज में बन गई, शिलान्यास का पत्थर भी बन गया, लेकिन कहीं एक गिट्टी कहीं डामर नहीं है। डीएम महोदया तो यहाँ पर पूर्व में भी एक डीएम थे अनिल कुमार दमेले जी, उन्हीं के तरीके से सत्ता की भक्त हैं। तब से एक रिकॉर्ड है कि मैंने उन्हें कोई ज्ञापन नहीं दिया। जिसको सत्ता की चाटुकारिता करना है कौन सा ज्ञापन दिया जाए। तो विकास के हर पैमाने पर ये लोग फेल हैं, ये जनता को गुमराह कर रहे हैं और सिर्फ पासा पलटा जा रहा है। जरूरत निजाम बदलने का नहीं, जरूरत एक क्रांतिकारी परिवर्तन की है। अटल जी की सरकार बहुमत की सरकार नहीं थी, लेकिन उनका स्वर्णिम चतुर्भुज सब देख रहे हैं। कल्याण सिंह की सरकार ने जो गन्ना बैंक पेमेंट और केसीसी किया, उसकी हम सराहना करते हैं। चौधरी चरण सिंह की सरकार ने किसानों के लिए काम किया, उसकी हम सराहना करते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ झूठी बातें करेंगे, हो सकता है आप राम मंदिर की बात करें। राम मंदिर के बात पे मैं कहना चाहता हूं कि हम अयोध्या में धर्म क्यों देखें, हम छावनी में देखें। छावनी में एक तरफ मंदिर, एक तरफ मस्जिद, मस्जिद से सटा हुआ पतरे की दुकान चल रहा है, सर्विस लेन आज तक ये नहीं बना पाए। ये धर्म की बात करते हैं, राष्ट्र की बात करते हैं, और उसकी वजह से जो एक्सीडेंट हो रहा है, क्या एक जाति संप्रदाय का और एक दल के लोगों का हो रहा है? उस पर विपक्ष भी आवाज उठाने का काम नहीं करता। अगर अयोध्या आपकी देन है तो छावनी कब सुधारेंगे? छावनी सत्ता आने के पूर्व आप तख्ता लगा करके जाम लगाने और नारेबाजी का काम करते थे, उसे सुधारने का काम कीजिए। और एक अंतिम बात मैं कहना चाहूंगा, कि अब जनता जागरूक हो गई है, वो अपने अधिकारों को लेकर के जग गई है, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो। आज तक यही कारण है कि चुनाव सूचना जारी होने वाली है, क्लियर हो गया है कि चुनाव सही समय पर होगा, लेकिन अभी पार्टियां अपना प्रत्याशी नहीं तय कर पाई हैं। क्या ये लोग अपने पूर्व के ही प्रत्याशियों को उतारेंगे, चाहे सत्ता पक्ष हो या विपक्ष? नहीं, चेहरा भी ये बदलते रहते हैं, अन्यथा पुराने प्रत्याशियों को उतार के देख लें, पता चल जाएगा इन्होंने कितना विकास किया, जनता उसका जवाब दे देगी।
तो ये चंद्रमौली पांडे जी थे जिनका साफ तौर पर कहना है कि सरकार को रोटी टेकर जनता को नहीं बनाना चाहिए और उसको रोटी मेकर बनाने की ज़रूरत। अब कांग्रेस के पास हम चलते हैं, कांग्रेस से हमारे साथ हैं अंकुर वर्मा जी, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर कांग्रेस की रणनीति क्या है। जिस तरह से प्रियंका गांधी जो है यूपी में महिलाओं शक्ति, महिला सशक्तिकरण की बात कर रही हैं, तो उससे कितनी जान जो है कांग्रेस को मिलेगी?
बिल्कुल, आपको बताना चाहूँगा कि प्रियंका जी लगातार जब से uttar pradesh की कमान उन्होंने संभाली है, uttar pradesh की प्रभारी बनी है, वो लगातार जितनी भी घटनाएं दुर्घटनाएं हो रही हैं उसमें कांग्रेस पार्टी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही है। हमारे अजय कुमार लल्लू जी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो लगातार हर बिंदुओं पर जहां भी विपक्ष का काम है, समाजवादी पार्टी के विधायक सबसे ज़्यादा uttar pradesh में है, उसके बाद बहुजन समाज पार्टी है, तीसरे नंबर पर कांग्रेस की आती है। लेकिन कांग्रेस पार्टी जब से भारतीय जनता पार्टी सरकार बनी है, आज लगातार कांग्रेस पार्टी ही हर मुद्दों को, छोटे से लेकर बड़े मुद्दों को केवल कांग्रेस पार्टी विपक्ष की भूमिका निभा रही है। कांग्रेस पार्टी ने वादा किया है, प्रतिज्ञा लिया है प्रियंका जी ने, तमाम ऐसे वादे जो महिला सशक्तिकरण को दर्शाती है। हम चाहते हैं कि कांग्रेस पार्टी की सरकार जब आएगी तो निश्चित कांग्रेस पार्टी की सरकार पहले रही है। आज बस्ती की बात हो रही है विकास की, आज प्लास्टिक कॉम्प्लेक्स हो या शुगर मिल हो, कांग्रेस पार्टी की देन है। उसके बाद से आजकल विकास के नाम पर बस्ती शून्य रहा है। जो भी समाजवादी पार्टी हो, बहुजन समाजवादी पार्टी रही हो या आज भारतीय जनता पार्टी सरकार है, कभी किसी ने रोजगार का कोई काम नहीं किया, कहीं कोई कारखाने नहीं लगाए। जो कांग्रेस पार्टी के दिए हुए कल कारखाने थे उनको बंद करने का काम केवल बस्ती जनपद में किया गया है। रोजगार के नाम पर कहीं कोई रोजगार लोगों के पास नहीं है बस्ती में। मेडिकल कॉलेज स्वास्थ्य की बात जो कर रहे हैं, मेडिकल कॉलेज को यहाँ बनाया गया, आज भी लोग जाते हैं वहाँ से रेफर गोरखपुर मेडिकल कॉलेज को किया जाता है। किस बात का मेडिकल कॉलेज है मैं आज समझ नहीं पा रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी सरकार जो बार बार मेडिकल कॉलेज मेडिकल कॉलेज की बात करती है कि बस्ती मेडिकल कॉलेज बना दिया गया, जबकि वो दूसरे सरकार ने पास किया था, लेकिन अगर आज बना है वो तो इनकी देन नहीं है। और अगर इनकी देन है तो इसको मेडिकल कॉलेज की तरह बनाए, केवल पढ़ा पढ़ाने के लिए नहीं कि आप रेफर खाली कर रहे हो गोरखपुर मेडिकल कॉलेज को। तीसरी बात जो अभी ये बात किया अभी कोरोना काल की, कोरोना काल में कांग्रेस पार्टी के लोग लगातार मेडिकल के किट बांट रहे थे, दवाइयाँ बांटी गई हैं, सैनिटाइज़र हम लोग गांव-गांव छिड़काव कराया गया है। और जब पैदल रोजगार के जो रोजगार करने वाले बस्ती जनपद के तमाम साथी जो पैदल आ रहे थे उनको संसाधन देने का काम किया गया, भोजन कराने का हाईवे पे लगातार हर जिलों में कराया गया। तमाम ऐसे काम कांग्रेस पार्टी ने किया और निश्चित कांग्रेस पार्टी के फेवर में आज जनता है। प्रियंका जी के महिला जो सशक्तिकरण है उस पर भी महिलाओं का भी पूरा जोर uttar pradesh के इस चुनाव में रहेगा।
तो भारतीय विपक्षी दल जो है वो जो है बीजेपी को घेर रहे हैं और कह रहे हैं कि सीधा उनका जो वादा था, जो दावे थे बीजेपी के, जो दावे हैं वो पूरी तरह से खोखले हैं। अब अब बात करते हैं हम कि राजनीतिक दलों का जो मुस्तकबिल जनता लिखती है, जनता के पास चलते हैं और उन्हीं से जानते हैं कि आखिर बीजेपी निज़ाम ने क्या किया और विपक्षी दलों की किसकी कि, कितनी जो है भागीदारी रही है, बस्ती के विकास में किसका योगदान रहा है। आपसे जानना चाहेंगे, क्या नाम आपका?
जीत बहादुर सिंह।
जीत बहादुर जी, आपसे जानना चाहते हैं बस्ती का कितना विकास अब तक हुआ?
बस बस्ती का एक पैसे का विकास हुआ ही नहीं है। ये लोग बिल्कुल फेल हैं। बताइए, यही रुधौली मिल, हम किसान हैं, रुधौली मिल है, हम लोग पिछले साल का सिर्फ बीस दिन का गन्ने का पेमेंट पाए हैं। या ये किस मामले में बता रहे हैं हम किए हैं, एक पैसे का काम किया है। हाँ हाँ, पिछले साल का सिर्फ बीस दिन का गन्ना का पैसा दिए हैं, पूरा साल का पैसा दिए नहीं। हम लोग हम लोग लड़के बच्चे अपने कहाँ से पढ़ाएं, क्या करें, कैसे अपना खेती चलाएं।
जनता का सवाल, अब सीधा हम बीजेपी नेताओं के पास चलते हैं, उन्हीं से जवाब लेते हैं कि आखिर गन्ना किसानों के साथ इतनी जो है दिक्कत क्या है और उनका पेमेंट क्यों नहीं हो रहा है।
देखिए, गन्ना की पेमेंट की जब बात करते हैं, आपको बता दें कि पाँच साल की सपा सरकार ने पंचानवे हज़ार दो सौ करोड़ रुपए गन्ने का पेमेंट किया था और चार साल में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने एक लाख बीस हज़ार करोड़ गन्ने का पेमेंट किया है। ये आप, आप कहीं भी उसको देख लीजिए, आप नेट पे सर्च करेंगे, ठीक है। जहाँ गन्ना, गन्ना मिलों की बात आती है, सपा स, ए, हम एक एक करके बताएंगे, एक एक करके बताएंगे आप।
सीधा मान्यवर ये जान ये बताइए, मेरे पास समय बहुत थोड़ा सा कम है, हम आपसे जानना चाहेंगे आखिर किसान आपके सामने बैठे हैं, आखिर किसानों का गन्ने का पेमेंट भारतीय जनता पार्टी की सरकार में क्यों नहीं हुआ?
बता रहा हूँ, बता रहा हूँ। देखिए, मैंने वही बताया आपको, एक लाख बीस हजार करोड़ योगी आदित्यनाथ की सरकार ने गन्ना किसानों को पेमेंट किया है। सु, सु, शुगर मिलों की जहां तक बात आती है, शुगर मिलों की जहां तक बात आती है, आपको पता ही होगा कि सपा, सपा और बसपा की सरकार ने उन्नीस शुगर मिलों को बेच दिया था। आज उन्हीं शुगर मिलों में से आपको यहाँ की शुगर मिल आपको पता ही है किस तरीके से दो कितना 560 करोड़ रुपए, 560 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट से नया शुगर मिल और एथेनॉल का जो प्रोडक्शन होता है, एथेनॉल का जो प्रोडक्शन होता है वो पूर्ववर्ती सरकार से तीन गुना एथेनॉल का प्रोडक्शन ये सरकार कर रही है।
लेकिन पेमेंट क्यों नहीं है? सवाल ये उठता है कि किसानों का पेमेंट आपकी सरकार ने खरीदा, आपकी सरकार में खरीद हुई, पेमेंट क्यों नहीं हुआ?
देखिए, अराजकता ना फैलाया जाए, मैं वही कहना चाहता हूँ, अराजकता ना फैलाया जाए। अगर पेमेंट नहीं कराया गया है, आप किसी भी उस पर सर्च करिए, जहां तक आप, आप बभनान, बभनान शुगर मिल की बात कर लीजिए, वहां पंद्रह दिन में पेमेंट आता है। कुछ कुछ शुगर में जिन जिन सुनिए सुनिए।
सीधा जनता के पास चलते हैं, जिन तक किसान
वाल्टरगंज बस्ती दो चीनी मिलें इनकी सरकार में बंद हुई। ये केवल मुंडेरवा की बात करते हैं, मुंडेरवा केवल क्यों भाई? और और दोनों दोनों मिलों पे जबरदस्त बकाया है किसानों का।
इसके बाद रुधौली का जबरदस्त बकाया है, तीन तीन मिले मिले चल तो रही है रुधौली, लेकिन पिछली साल का दस दिन का पेमेंट दिया है, इस साल पूरा बाकी है, पिछला साल भी बाकी है।
सर सुनिए, हाँ।
और ये दोनों चीनी मिलें बंद हुई हैं इन्हीं के सरकार में, और ये कहते हैं बड़ा विकास किए हैं हम। और पूरे जिले में आप सुई से लेकर और हर हर चीज पे आप टैक्स देते हैं, किसान देता है, सब देते हैं, हम आप सारे लोग देते हैं। आप हाईवे देख लीजिए, अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो उससे भी गिट्टी उड़ रही है। आप, आप टोल टैक्स, आप टोल टैक्स, आप रोड टैक्स, आप सारे टैक्स ले रहे हैं।
हम डीजल, मैं डीजल पेट्रोल साठ रुपये में ले रहे थे, वो हम अब नब्बे सौ रुपये में ले रहे हैं।
उसके बाद पूरे जिले की एक भी सड़कें नहीं सही है, यहाँ तक हाईवे नहीं सही है, तो इनके विकास की बात क्या किया जाए।
हम कहाँ जाए, किस तरह से ट्रैक्टर से खेत जुतवाएं अपना,
सारे ये झूठ बोलने की मशीन है भाजपा जो है, ये झूठ बोलने की मशीन है। आज झुंझुना दे रही है, डीजल पेट्रोल माइनस कर रही है, लोगों को फ्री राशन दे रही है, इसका कोई मतलब नहीं है।
बताइए। हमें वह कुंडा रहे, हम अपन कुल चीज ले, अपन हमार हो कुंडा लायक दे दिया, अपन किसान सम्मान निधियों
जनता इनको जान चुकी है।
अभी अभी भैया ने कहा, भैया ने कहा कि बीजेपी ने साढ़े चार लाख रोजगार दिए हैं।
लेके चला जाना ही चाहिए।
इलेक्शन मैनिफेस्टो मेरे पास है, आपकी पार्टी का वादा सत्तर लाख रोजगार देने का वादा था, सत्तर लाख का। अब बताइए कितने परसेंट दिए रोजगार आपने?
आप ही कहा तो चार लाख
ये आपका मैनिफेस्टो कह रहा, मैं नहीं कह रहा। सत्तर लाख रोजगार साढ़े चार लाख केवल आपने दिए हैं, या बाकी रोजगार कब मिलेंगे सर? पाँच साल पूरा हो गया है। मैं
पहले की बात कर रहा हूँ, नगर में नगर में अभी बयालीस साल का एक नौजवान साथी हमारा सुसाइड किया है, केवल आर्थिक तंगी की वजह से और बे, बेरोजगारी के मार की वजह से। और यो, आ, योगी सरकार कह रही है कि हमने रोजगार दे रहे हैं, रोजगार का भंडार कर रखे साढ़े चार लाख क्या है आप बताइए? साढ़े चार लाख से ज्यादा तो
पाँच साल जो है।
आ, आप लोगों को ये सोचना चाहिए, जो पढ़े लिखे शिक्षित लोग हैं, जो वो ये वो ये चीज़ समझेंगे। जब पूरे विश्व में रोजगार पे इतना बड़ा संकट आया कि पूरे विश्व में, आप लोग समझिए, आप लोग अगर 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 न्यूज़ देखते होंगे, पोर्टल पढ़ते होंगे, इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ते होंगे, आपने देखा होगा, बीबीसी न्यूज़ से आपने देखा होगा, पूरे विश्व में रोजगार 50 से 60 परसेंट गिर गया, रोजगार चला गया।
नहीं नहीं, लापरवाही कहाँ, लापरवाही ये
एक ऐसा टाइम आया था जब रोजगार बचाने की बात थी, सरकार ने रोजगार बचाया भी और लोगों को रोजगार भत्ता भी दिया।
अगर भारतीय जनता पार्टी भारत अगर जिस तरीके से
ये बीजेपी के अपने अपने दावे हैं। अब सीधा हम इनके पास चलते हैं। आप बताइए, आप क्या मानते हैं, आपकी सरकार आएगी तो किसानों की किसानों के हित में आपकी सरकार क्या करेगी?
हमारी सरकार में राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी की जब सरकार थी, उन्होंने ऑन the record में कह रहा हूँ, एक शब्द कहीं झूठ निकलेगा तो बताइएगा। सत्ता में आते ही 2012 में जैसे अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बने, चालीस रुपया प्रति क्विंटल गन्ने का दाम बढ़ाया। दूसरे साल पच्चीस रुपये गन्ने का दाम बढ़ाया। उसके बाद प्रत्येक वर्ष उन्होंने दस दस रुपये प्रति क्विंटल, जब चीनी तेईस रुपये किलो बिकती थी, आज चीनी पैंतालीस रुपये किलो बिक रही है। उन्होंने अपनी सरकार में मात्र पच्चीस रुपये इलेक्शन के कार्यकाल में पच्चीस रुपये केवल बढ़ाने का काम किया। ये किसानों की आय दुगनी करने की बात करते हैं,
लेकिन मान्यवर, आप ही की सरकार में काफी चीनी मिलें उखड़ के चली गई।
ये एकदम गलत है। हमारी सरकार में कोई चीनी मिल नहीं उखड़ी।
खलीलाबाद चीन ची, खलीलाबाद चीनी मिल किसके सरकार में उखड़ गई?
देखिए, उस समय उस समय चीनी का दाम मात्र तेईस रुपए था।
और ये वाल्टरगंज चीनी की बात करिए, बस्ती चीनी मिल की बात करिए, हमारे काबिल दोस्त, हमारी काबिल दोस्त जब पूछ रहे थे हमारे रुधौली चीनी मिल का क्यों भुगतान नहीं मिल रहा है, तो बीजेपी के हमारे साथी कह रहे थे कि अराजकता मत फैलाइए। और कोरोना काल की जहाँ तक ये बात कर रहे हैं, कोरोना काल में जब हमारे हमारे प्रदेश के, एक मिनट, हमारे पर, हमारे प्रदेश के लोग दिल्ली बम्बई से जब पैदल आ रहे थे तब इन्होंने रोडवेज की बसें नहीं लगाई। मोदी की रैली।
अब सीधा सीधा रुख करते हैं हम प्रसपा के जो है नेता हैं अजीत सिंह जी, उनके पास चलते हैं। क्या मानते हैं कि शिवपाल जी अब आ गए हैं जो है अखिलेश जी के साथ, समाजवादी पार्टी के साथ आ गए हैं, तो क्या मानते हैं कि समाजवादी पार्टी की इधर क्या स्थिति होगी?
समाजवादी पार्टी बस्ती जनपद में पाँचों सीट जीतेगी। उसके गठबंधन में शिवपाल जी और अन्य दल जो आए हैं, गठबंधन की सरकार uttar pradesh में अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में बनेगी।
तो ये ये प्रसपा का सवाल है, आप बताओ आप क्या कहना चाह रहे हो,
हमारा एक ही सवाल है, मैं महरी खावा का निवासी हूँ और यह यहाँ के सभासद हैं और विकास देखना हो तो पूरा महरी खावा खोज के देख लीजिए विकास। अभी उन बताएंगे कितना विकास हुआ है, जितना संघर्ष इन्होंने किया है, विकास एक जमीन पे नहीं दिखा। बस ये मेरा।
क्या वजह है? आप सभासद हैं तो क्या क्यों विकास नहीं दिखा अमेरिका में?
इस सरकार के पास विकास के लिए कोई बजट नहीं है। इनका बजट नमक के पैकेट पे, चने के पैकेट पे, एडवर्टाइज में इनका बजट जा रहा है। विकास के नाम पे अगर ये चुनाव लड़ेंगे तो एकदम जीरो है। इनके पास कोई विकास के मुद्दे पे चुनाव लड़ ही नहीं सकते।
तो ये भी अपना अपना दर्द है, लोग जान, युवाओं के पास सीधा हम रुख कर लेते हैं कि आखिर बेरोजगारी की क्या स्थिति है यहाँ पर बस्ती में।
बताना चाहते हैं कि आज जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार है केवल धार्मिक उन्माद फैला रही है और सरकार अपने सत्ता पे काबिज होना चाह रही है। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2014 में महंगाई को लेकर आई थी, भ्रष्टाचार को लेकर आई थी और बेरोजगारी को लेकर आई थी। आज मैं बताना चाहता हूं महंगाई की क्या स्थिति है। ये जो 2014 के पहले पेट्रोल की कीमत थी, 2014 के पहले जो डीजल की कीमत थी, वो कांग्रेस की सरकार में बासठ रुपए पर लीटर थी, जब 150 रुपए पर डॉलर पर बैरल कच्चा तेल हुआ करता था। आज जो
तो कुल मिला जुला के महंगाई का मुद्दा रहेगा।
महंगाई का मुद्दा 100% रहेगा और भारतीय जनता पार्टी के सरकार से जनता ऊब चुकी है। इसको उखाड़ फेंकने का काम ये जनता आने वाले 2022 में करने जा रही है और कांग्रेस की सरकार बनाने जा रही है।
आप बताओ क्या क्या कहना है?
सर मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरा नाम राजू कनौजिया है, मैं बस्ती का रहने वाला हूँ। जबकि भगवान श्री राम से जुड़े हुए सीता रसोई का खोज सकते हैं तो धोबी समाज का घर क्यों नहीं खोज सकते हैं? जो सीता जी को का नाम है उनको फिर वापस भिजवाया था। और हमारे समाज की यही मूर्ति लगी है, जेपी नड्डा जी आए, महान राष्ट्रीय संत गाडगे जी का पूरे देश में उन्होंने भर भर करके स्वच्छता अभियान चलाया था सबसे पहले भारत में। और आज मोदी जी झाड़ू लेके अपने नाम करना चाहते हैं। ऐसे प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं, ऐसे योगी जो यहाँ का मुख्यमंत्री है झूठ बोल रहे हैं। हमारे समाज के लोग कपड़ा धो रहे थे, सारे लोगों के ऊपर गाड़ी यहाँ चला दी गई है यहाँ पे हमारे घाट पे कपड़े पे। और उसके बाद जेपी नड्डा जी वहाँ मूर्ति माला चढ़ाते हैं, क्या नाम है, सुभाष चंद्र जी के बोस पे। और उसके बाद गाडगे जी की वहाँ मूर्ति लगी है, उस पर नहीं जाते हैं। आज आज मैं आज देख लीजिए, आज देख लीजिए, आज ये जातवाद की बात कर रहे हैं, ये जातवाद की बात कर रहे हैं और ये सही है, ये जातवाद फैला रहे हैं पूरे हिंदुस्तान में। और
तो अपने अपने मुद्दे हैं और जनता में काफी रोष देखने को मिला है, मिल रहा है। आप बताइए, आप क्या कह रहे हैं?
सर मेरा नाम रामकृष्ण दुबे है। मैं अपने भाजपा के सब बड़े भाई मनमोहन श्रीवास्तव काजी जी से पूछना चाहता हूं कि भाजपा के पार्टनर संजय निषाद अभी भगवान राम के ऊपर अनर्गल बयानबाजी कर रहे थे, तो क्या हिंदुत्व मौन हो गया था? तब हिंदुत्व खतरा में नहीं आया? मैं पूछना चाहता हूं संजय निषाद पे क्यों नहीं कार्रवाई किए ये लोग? और आपको एक बात बताना चाहता हूं, जब एबीपी का कैंडिडेट नहीं मिलता है, यही केडीसी छात्र संघ चुनाव ये लोग कैंसिल करवाने का काम करते हैं। आज सबसे ज़्यादा दिक्कत है, उस पर बात ये लोग नहीं करें। सांड भैंसा हमारा पाँच बीघा गेहूं सांड चढ़ गए और उसके बाद पचास और, और ये कहते हैं कि अगर भगवान राम का भगवान राम का मंदिर का श्रेय लेते हैं ये, तो हनुमान गढ़ी का निर्माण कौन कराया? वो भी एक मुसलमान था जो निर्माण कराया, उसका श्रेय उसको जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए?
अब हम सीधा बीजेपी के पास ही चलते हैं और बीजेपी से ही जवाब लेते हैं कि आखिर जनता का जो ये रोष है, बीजेपी क्या जवाब देती है।
देखिए, भगवान राम केवल भारतीय जनता पार्टी के भगवान नहीं हैं, वो सभी हिंदू जनमानस के भगवान हैं। लेकिन और दलों ने और दलों ने कह करके कि भारतीय भगवान राम को भारतीय जनता जनता पार्टी का वो एक पेटेंट कर दिया। और इस नाते और संजय, जहाँ तक संजय निषाद की बात है, जहाँ तक संजय निषाद की बात है, संजय निषाद ने उस बयान पे अपने माफ़ी मांगा था। और जो हमारे भाई विकास की बात कर रहे हैं, यही गोरखपुर में गोरखपुर में एम्स बना है। गोरखपुर में आज बगल में गोरखपुर में फर्टिलाइजर बगल में खुला, बस्ती में बस्ती में मेडिकल कॉलेज खुला, बस्ती में और भी कई परियोजनाएं आई। कल परसों नितिन गडकरी जी मखौड़ा धाम में एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट का उद्घाटन करने जा रहे हैं, जिससे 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 लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा। लाखों लोग, देखिए देखिए मैं बात करता हूँ, देखिए समाजवादी पार्टी की बात मैं करता हूँ, पाँच साल, पाँच, देखिए
जनता के सवाल है मान्यवर और जनता के जवाब दीजिए।
देखिए मैं मैं सुनिए, मैं बता रहा हूँ, देखिए मैं कांग्रेस से कोई बात नहीं करता, क्योंकि मैं इनको दल मानता ही नहीं हूँ। रही बात समाजवादी पार्टी की, समाजवादी पार्टी पाँच साल रही प्रदेश सरकार में, कोई बेटी दिन में बारह बजे उठा ली जाती है। आज रात को बारह बजे कोई बेटी अपने घर स्कूटी से अकेले घर जाती है तो कहीं कोई कुछ नहीं करता है।
उन्नाव का विधायक, उन्नाव, उन्नाव का विधायक कुलदीप सेंगर ने क्या किया? योगी की सरकार ने कितना बचाया उसको? जब सुप्रीम कोर्ट ने संज्ञान में लिया, कब तब कुलदीप सेंगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ, कब कुलदीप सेंगर जेल हुआ?
आप क्या मानते हैं? फिर आ रहे हैं।
बीजेपी के विवादों को आप किस तरह से देखते
मैं राज बहादुर निषाद, फिशरमैन कांग्रेस प्रदेश उपाध्यक्ष। और बीजेपी के लोग जो है रोजगार के नाम पे आए हैं, रोजगार देने के नाम पे, महंगाई कम करने के नाम पे आए हैं, शिक्षा की बात के नाम पे आए हैं, लेकिन ये सारे मुद्दों पे ये फेल रहे हैं। अपने जो इनके एजेंडा है उस पे कहीं भी ये किसी कीमत पे नहीं खरे उतर रहे हैं। कोरोना काल में लोगों का रोजगार छिन गया। लोग कह रहे हैं कि हम मुफ्त में राशन देने की बात कर रहे हैं, लेकिन इसी कोरोना काल में इनके इन्होंने रोडवेज बंद कर दिया, रेलवे की व्यवस्था बंद कर दिया। लोग, किसान, मजदूर जो दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर में रहे, कितने लोग रास्ते में एक्सपायर हो गए, ख़त्म हो गए, उनकी लाशें घरों तक नहीं आई। यही इलाहाबाद में जो है, प्रयागराज में तमाम लाशों को फेंक दिया गया जो है, उनके परिजन तक लाशें नहीं पहुंची। कितने लोग जो है रोजगार जो है, हजारों लोग, करोड़ों लोगों का रोजगार छिन गया है।
हैं? आप, आपसे जानना चाहेंगे कि आप क्या मान रहे हैं बीजेपी के दावों को?
मैंने कहा कि आरोप और प्रत्यारोप पर ही सारे डिबेट को ना जोड़ा जाए, बातों को सुना जाए, उस पर मंथन किया जाए। आरोप प्रत्यारोप लगाने से कुछ नहीं होगा। सीधी सी एक बात सभी दलों से और जनता से, जब बच्चे का रिजल्ट बच्चे के मेहनत और बच्चे के पढ़ाई पर बनता है, उसके बाप के पढ़ाई और कमाई पर नहीं, तो नेता का रिजल्ट तो नेता का रिजल्ट हम पार्टी और संसाधन पर क्यों तय करते हैं? जो हमारे बीच में काम करे, हम प्रत्याशी के कृतित्व पर चर्चा करें और हम बस्ती के विकास पर चर्चा करें। रही बात भाई साहब ने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट की बात की, मनोरमा की अभी बात उठाई। सबसे पहले यहाँ सरकार बनने के बाद नितिन गडकरी जी कुसौरा आए थे और जल मार्ग और रिंग रोड बनाने की बात करके गए थे, क्या वो बना? अब आप चौरासी कोसी बनाने जा रहे हो, यानी सिर्फ वादों से आपके रोड बनेंगे, बनना कुछ नहीं है, बनना कुछ नहीं है।
ये इनका कहना है कि खाली वादे जो हैं झूठे हैं और बनना कुछ नहीं है, विकास कुछ नहीं होना है। आप बताइए, आप क्या मानते हैं बीजेपी के दावों को?
बीजेपी के जितने भी दावे हैं सब खोखले हैं। अभी विकास की बात करेंगे तो आप पूरे शहर में आप ढूंढ ढूंढ लीजिए, कहीं भी विकास के नाम पे कोई चीज़ नहीं मिलेगा। अभी पचपलिया मार्ग पिछले दस, दस पाँच साल से लोग मरते रह गए, अभी लास्ट में जाकर अभी चुनाव होने वाला है तब जाके उसका निर्माण कराया गया। अभी ये रोजगार की बात करते हैं, यहीं आपके पास में सौ मीटर की दूरी पे गरीब खुमचे वाले, ठेले वालों की दुकानें थी, अभी चार दिन पहले उन लोगों को उखाड़ दिया गया है, उन लोगों को भी बेरोजगार कर दिया गया है। और कोरोना काल के समय की बात कर रहे हैं, कोरोना काल में सिर्फ सिर्फ और सिर्फ अंदर अपने घर में छुप के बैठे हुए तो समाजवादी के लोग चारों तरफ सड़क पे, गली में, मोहल्लों में, रोड पर हमेशा लोगों की मदद करते हुए देखे गए हैं। आप पता भी कर सकते हैं।
विकास की दरकार है लोगों को, विकास की दरकार। महिला हमारे साथ है, उनसे पहले जानने की कोशिश, क्या मानती हैं जो बीजेपी के दावे हैं उसको किस नज़र से आप देखती हैं?
बहुत गलत ही दावे हैं क्योंकि कहते हैं कि महिलाओं को सुरक्षा देंगे, बिल्कुल भी नहीं दे रही है। आठ आठ नौ नौ दस बजे रात तक रैलियाँ निकालते हैं, बसों की कोई सेवा नहीं होती है, वो पैदल ही जाती है, उनके घर में फिर खल कलेश होता है। जो कहते हैं ना रोज़गार देंगे महिलाओं को, शिक्षा देंगे, वो बिल्कुल भी नहीं है।
तो महिलाओं का कहना है कि उन, उन, आप, आप बताएं क्या कहना।
मैं भारतीय जनता पार्टी के जो हरीश द्विवेदी हैं, ब्राह्मण हैं, प्रमोद पांडे, बड़े बड़े नेता ब्राह्मण हैं। आज लखीमपुर कांड वाले, लखीमपुर कांड वाले, एक मिनट एक मिनट, लखीमपुर कांड में किसानों को रोदा गया। एक विकास दुबे की पत्नी को, विकास दुबे की हत्या की थी, उसका क्रिमिनल था, उसकी बीबी क्या थी, उसको जेल में डाल दिया। अगर अगर टेनी, अगर उसके पिता हैं तो टेनी को भी जेल में डालना चाहिए। क्यों
ये सवाल है लोगों का, आप क्या मानते हो?
बड़े भैया, अगर भारतीय जनता पार्टी इतनी सही है, पांच विधायक बस्ती सदर ने दिया, जिले ने एक सांसद दिया, बस्ती नगर पालिका दिया, मगर आज सवाल जवाब में नहीं नजर आए हैं। पचास रुपया प्लेटफॉर्म टिकट हो गया, रेलवे बेच रहे हैं, छात्रवृत्ति छात्रों की नहीं आ रही है दो तीन सालों से। कहाँ है ये पांच विधायक एक सांसद कहाँ है? सामने क्यों नहीं है?
महंगाई का मुद्दा है, महंगाई का मुद्दा आप आप बताएं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के दो प्रवक्ता बैठे हैं, जो मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं कि वो जाएं और जिस रोड पे वो कह रहे हैं कि रोड बहुत बढ़िया बन गई है, आप हमारे साथ चलिए। बबुन्ने भाई यहाँ से चलते हैं, पूछिए अगर हम शायद अगर महिला जो है गाड़ी में बैठी रहे, अगर प्रेग्नेंट हो तो उसको हॉस्पिटल जाने की आवश्यकता नहीं है। ऐसी गड्ढे रोड हो गए हैं। और यहाँ के विधायक और सांसद, विधायक और सांसद, विधायक और सांसद दोनों लोग केवल मिल बांट के खाना चाहते हैं और कुछ करना नहीं चाहते हैं। कहते हैं भयमुक्त सरकार है, सबसे बड़ी भ्रष्टाचार सरकार है।
सरकार का ये हाल है भैया कि अगर आप रोजगार की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन, अगर आप महंगाई की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन, आप महिलाओं की इज्जत सम्मान की बात करते हैं तो पाँच किलो राशन के पास कोई दूसरा जवाब है ही नहीं।
हमारे पास सीनियर सिटीजन भी है, उनसे जानते हैं कि आखिर सीनियर सिटीजन क्या सोचता है और बस्ती के विकास को लेकर।
मेरा नाम लक्ष्मीकांत मिश्रा है। ऊपर से लेकर के नीचे तक जुमलेबाजी केवल है बीजेपी का। झूठ ही हमेशा बोलते हैं। भ्रष्टाचार बढ़ गया है, बेरोजगारी बढ़ गई है, रोजगार का कोई ध्यान नहीं दे रहा है, महंगाई चरम सीमा पर है। यही मेरे कहने मतलब है।
ये तो कहते हैं बुजुर्गों का बहुत सम्मान करती है बीजेपी।
कतई नहीं, कोई सम्मान नहीं है। ये जो है हमेशा भ्रष्टाचार में लिप्त है।
आप, आप क्या मानते हो?
आजकल जो भी सरकार है, किसी का नाम किसी के नेता से नहीं मतलब है, लेकिन ये है जो कहते हैं कि राशन फ्री में है, तो इनके जो फ्री राशन दे रहे हैं तो गाय भी फ्री में है, एक्सीडेंट भी फ्री में है, पब्लिक के परिवार फ्री में है। तो गाय लग रहे हैं, परिवार जा रहा है तो एक्सीडेंट हो जा रहा है। चारागाह का जो मामला है वो सबसे ज़्यादा भ्रष्ट है, वो चारागाह का ही मामला है।
तो भ्रष्टता काफी देखने को मिल रही है, जो लोगों का आरोप है। अब सीधा बीजेपी की तरफ चलते हैं और बीजेपी नेताओं से ही रुख करते हैं कि आखिर जनता, आप लोग कह रहे थे कि जनता दूध भात खा रही है और जनता में बहुत रोष क्यों देखने को मिल रहा है?
देखिए जनता में देखिए, देखिए जिसकी सत्ता होती है जनता उसको थोड़ा बहुत रोक सकता है, लेकिन जनता को यहाँ पे कुछ भारतीय जनता पार्टी, कुछ सपा के नेता हमारे मित्र हैं, कुछ कांग्रेस के नेता हों, वो बिल्कुल अगर पार्टी लाइन से हटके बात करें, पार्टी लाइन से हटके बात करें तो कहीं बस्ती नहीं, आप पूरे प्रदेश में आप सात घंटे में दिल्ली पहुंच जाते हैं। ये अटल जी की, अटल जी की चौमुखी योजना है। और रही बात बस्ती शहर जो सड़क की बात कर रहे हैं,
नहीं, बस्ती की हम बात कर रहे हैं, मान्यवर, बस, बस्ती की जनता क्यों नाराज दिख रही है?
देखिए, बस्ती की जनता नहीं नाराज है, ये कुछ तथाकथित लोग हैं जो नाराज हो सकते हैं और वो वो अभी आपको यहाँ यहाँ सबके सामने वो नाराजगी व्यक्त कर रहे हैं। जैसा कि अभी अभी मैं एक एक दो तीन चीज़ों का मैं जवाब दे दूं। अभी अभी आपको आपको पता है, कल कल अखिलेश यादव की प्रेस कॉन्फ्रेंस में अखिलेश
चुनाव बाद आपको
हम बस,
यादव,
चुनाव के बाद सुनिए, इसी चुनाव के फिर
बस्ती के बारे में बताएं, बस्ती का बताएं कि बस्ती की जनता आखिर,
बस्ती की जनता एकदम नहीं नाराज है।
फिर मैं बता दूं, कहीं नहीं नाराज है, फिर पांचों विधायक हमारे आएंगे, ये ये तय है,
पांचों विधानसभाओं में भाजपा के विधायक बनने वाले हैं और बहुत अच्छे मार्जिन से, बहुत अच्छे बहुमत।
ये पांचों विधायक तय है।
बीजेपी, बीजेपी का दावा है कि पांचों विधायक फिर एक बार बस्ती चुन के आएंगे और भले ही जनता में रोष है।
आपके चैनल के माध्यम से सभी दलों, सभी दलों और जनता से मेरा सवाल, आप अभी महिला सम्मान की बात आई, आप आशा बहुओं को लेकर के, आंगनबाड़ी को लेकर के, तमाम सारी चीज़ों को लेकर के, पेंशन को लेकर के विपक्षी दल कहते हैं कि हम आएंगे तो इनको न्याय दे देंगे, कभी उनके लिए सदन में बोलने का काम किया क्या? सत्ता, एक मिनट सवाल उठाने दीजिए, सदन में बोलने का काम नहीं किए, हम एजेंडे में शामिल करते हैं और सत्ता पक्ष उनको न्याय नहीं देती। बात सुन लीजिए, बात सुन लीजिए। और अभी एक भाई साहब कह रहे थे, अरे पहले बात सुनिए, अभी एक भाई साहब कह रहे थे, अभी अभी और किसानों और किसानों के मुद्दे पर बात कर लीजिए, मैं विश्लेषणात्मक बात करता हूं, सुनिए, किसानों के मुद्दे पे बात कर लीजिए। 95 में गेहूं साढ़े सात रुपया किलो मैंने बेच करके खेती की थी, खड़ा नमक 50 पैसे का था, पिसा नमक 1 रुपए का था। जनता के तरफ से और सभी दलों के तरफ से पूछना चाहता हूं, बार बार आपने सरकार बनाया, आज गेहूं महंगा है कि नमक महंगा है? कौन नमक से महंगा गेहूं करेगा, इसका सवाल होना चाहिए। नमक महंगा हो गया, गेहूं सस्ता हो गया, आप कहते हो हम किसानों के अच्छे दिन लाएंगे। तो ये सब गुमराह कर रहे हैं जनता को।
जनता को मैं बार बार कह रहा हूं कि आपको आपके बीच में जिसे काम करना है, आप अपने प्रत्याशी को देखिए कि किसने क्षेत्र में जनता के बीच में अच्छी पढ़ाई पढ़ी है। जिसने अच्छी पढ़ाई पढ़ी है उसको, उसका रिजल्ट आप अच्छा बनाने का काम करेंगे, तभी सदन में अच्छा काम होगा, अन्यथा इसी तरीके से गुमराह होंगे। चुनाव में तो आपको रिफाइंड दिया जाएगा, लेकिन चुनाव के बाद आप नमक और चीनी भी नहीं पाएंगे। और आज तो नमक में रेत इस चुनावी माहौल में भी बांटा जा रहा है।
तो महंगाई का मुद्दा है और मुद्दे हैं और पब्लिक हमारे साथ है, आपसे जानना चाहेंगे, आप, आपका क्या मानना है?
हमारा मानना यह है कि भय भूख भ्रष्टाचार को लेकर के जो सरकार आई थी, ये सारी चीज़ें और बढ़ गई हैं, जनता परेशान है। माफिया राज खत्म करने के नाम पर जाति विशेष, संप्रदाय विशेष के लोगों का उत्पीड़न किया जा रहा है। और मैं ये कहना चाहता हूं कि आने वाले चुनाव में, मैं चूंकि ब्राह्मण परिवार से आता हूं, ब्राह्मणों का उत्पीड़न हुआ है, इस सरकार को ब्राह्मण उखाड़ फेंकने का काम करेगा।
ये, ये, ये रोष है लोगों के अंदर और सीधा अब रुख करते हैं इधर लोग। आप लोग क्या, क्या मानते हैं,
हेलो, हाँ हाँ, हमारा नाम अशोक कुमार तिवारी है, सेमरा के रहने वाले हैं, बहादुरपुर वो है, ये ब्लॉक है। हमारे कहने का मतलब है बस्ती जिला के जितना भरा पब्लिक हैं, 2022 के के कहे 2027 तक चुनाव मोदी सरकार भी जीतेंगे। और क्या वजह है, जो मोदी सरकार योगी सरकार वहां से बोलते हैं वहां पे बस्ती में प्रकट होता है।
क्या वजह है? तो ये, ये, ये आप क्या मानते हैं?
भैया हम ये मानते हैं, रुकिए, मोदी जी ने कहा था कि भैया दलितों के ऊपर अत्याचार मत करो, हमारे ऊपर करो, और ये भूल गए हैं हाथरस के केस में इन्हीं के सरकार में और इनके पुलिस दो बजे रात को जलाते हैं। रुकिए, मेरठ में दो दिन शादी के दो दिन पहले बेटी को गोली मार दिया जाता है, और आपके पलिया में दलित के साथ ये हमारा आज आजमगढ़ पलिया में दलितों का घर बुलडोजर से तोड़ दिया जाता है, और मोदी जी योगी जी कहते हैं हम दलितों के साथ खड़े हैं। दलितों को जड़ से मिटाया जा रहा है। और देखा जाए राष्ट्रीय प्राइवेट भैया भैया रुकिए, प्राइवेटाइजेशन करके दलितों के हकों को छीना जा रहा है, आरक्षण खत्म करने के काम किया जा रहा है। राहुल गांधी जी, प्रियंका जी गांधी जी, अजय कुमार लल्लू जी निरंतर लड़ रहे हैं दलितों के लिए। और एक कांग्रेस ही एक ऐसी पार्टी है जो दलितों के लिए शुरू से लेकर आज तक लड़ी है।
आप क्या मानते हैं जो बीजेपी के दावे हैं उसमें कितना दम आपको नजर आता है?
एकदम दम है। मोदी जी जो योजना आवास दिए हैं वो किसी जात धर्म को थोड़ी नाम लेकर दिए हैं। शौचालय दिए, उज्ज्वला दिए, जहाँ लोग लाइट के लिए तरस रहे लाइट दिए, आज चौबीसों घंटा लाइट आता है। अखिलेश यादव जी कहते हैं कि तीन सौ यूनिट फ्री करेंगे, तीन सौ यूनिट एक महीने में दे पाएंगे वो कि फ्री करेंगे?
तो कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बीजेपी की तरफ से ये भी मानते हैं कि
जिस जिस व्यक्ति का आदर्श, जिस व्यक्ति का आदर्श वो व्यक्ति हो जिसने देश को विभाजित किया, जिस व्यक्ति का आदर्श जिन्ना जैसा व्यक्ति हो जिसने देश को जातिगत उस पर डिवाइड किया, वो जाति की बात करना। और आपको पता भी है कि विगत वर्षों में जब सपा की सरकार रही तो एक जाति विशेष को किस तरीके से लाभ।
तो कुल मिला जो छात्र हैं, छात्रों से
जब से भाजपा और योगी आदित्यनाथ की सरकार आई है, पहली बार सीटेट का सेंटर 500 से 700 किलोमीटर गया है और पेपर होने के बाद में पेपर लीक हो गया है, तो कहीं ना कहीं सरकार की छात्र विरोधी मानसिकता का परिचय है। और दूसरी बात, सड़क इतना गड्ढा हो गया, छात्र अगर से पढ़ने आता है, बढ़नी से पढ़ने आता है, सड़क पूरी तरह टूट गया है, तो सड़क पे आते आते थक जाएगा छात्र, कॉलेज में क्या पढ़ाई करेगा। दूसरी दूसरी बात, जो फीस इतना ज़्यादा और किताबों का इतना ज़्यादा महंगा हो गया है, इसका जिम्मेदार कौन है? जब छात्र किताब इतना ज़्यादा महंगा हो जाएगा तो छात्र कैसे पढ़ेगा? तमाम मुद्दे हैं, पूरी तरह छात्र विरोधी सरकार है।
छात्रों में भी छात्रों में भी रोष है और माहौल पूरी तरह से गर्म हो चुका है। किस्सा कुर्सी के में कार्यक्रम में माहौल अभी पूरी तरह से गर्म है। आप आप क्या कहना
जी हम छात्र हैं, यहाँ पे बस्ती में दो दो कॉलेज हैं, सरकारी कॉलेज हैं, महाविद्यालय हैं, लेकिन बच्चे पढ़ते हैं तो ऊपर से छत की जो छलेप लगती है उससे पानी चूता है, छत टूटता है और सरिया दिखता है। सांसद विधायक हैं यहाँ पे, कहते हैं हम विदेश में पढ़ के आए हैं, भैया कहते हैं हम विदेश में पढ़ के आए हैं। जब यहाँ का विकास जब यहाँ का विकास नहीं करोगे तो विदेश पढ़ने जाना पड़ेगा, जो बड़े लोग हैं वही विदेश जाएंगे। और यहाँ पे यहाँ पे यहाँ के छात्र और यहाँ के छात्राएं जो हैं वो जो हैं
मैं छात्र संघ पदाधिकारी हूँ, छात्र संघ पदाधिकारी हूँ। मैं एपीएन पीजी कॉलेज बस्ती का छात्र संघ का वर्तमान में महामंत्री हूँ। मेरा नाम मोहम्मद हारिस है। जिस तरीके से छात्र छात्राओं के लिए जो भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि छात्र छात्राओं को सुविधा देंगे, छात्र छात्राओं को पढ़ाई लिखाई में सुविधा मिलेगी। अभी हमारे महाविद्यालय में जिस तरीके से भैया ने बताया कि दीवारें जर्जर हो चुकी हैं, महाविद्यालय महाविद्यालय के तरह नहीं लग रहा। और ये विकास की बात करते हैं भैया, विकास की विकास की ये बात करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के लोग जिस तरीके से जो ये कहते हैं लॉकडाउन में कि गल्ला बांटते हैं, हम समाजवादी लोग, हम छात्र लोग समाजवादी पार्टी आदरणीय अखिलेश यादव जी को धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि उन्होंने उन्होंने।
तो ये देख, ये बस्ती बस्ती से इस माहौल गर्म में बस इतना ही, हमारे पास समय का अभाव है। फिर दूसरी जगह से मिलेंगे हेमंत सिंह के साथ, फिर दूसरी जगह से हम किस्सा कुर्सी का माहौल गर्म है लेकर फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए विदा चाहते हैं।